So hi friends, good morning, तो चलिए functions वाले chapter को आगे बढ़ाते हैं, आज part number 2 की बारी है, मैं आपको बताया था कि instead of making one video जिसमें सारे concepts एकी video में हो, उसकी जगा मैं छोटे videos बना रहा हो वरना एक video काफी लंदी हो जाता है, तो part number 1 हो चुका है, जिसमें हमने बात करी थी, आपको याद होगा sets, product of sets, relations, और हम function के definition और basics तक पहुँच गए थे, आप कहानी आगे बढ़ाएंगे, तो पहली request आप से यह है कि अगर आपने part 1 नहीं देखा है, तो please देख सीजिए, उसका link इस वाले video के description में भी मैं दे दूँगा, बहुत छोटा सा 20 मिट का video है, जरूर देखेगा, वरना concepts ठीक से set नहीं हो पाएंगे, तो वो पहली request रहेगी, बाकी part number 2 को आगे बढाते हैं, ठीके, चलिए, तो let us start with this, introduction तो पता ही, आपको दो देख सीजिए रोसको, okay, so part number 2 में, अब एक काम करते हैं, यहाँ पे हमको बस दो main काम और बचे हैं, then the chapter will be almost over, फिर question की practice पे चलेंग और फिर main चीज़ आएगी, classification of functions, ठीक है, तो पहले वो terms देख लेते हैं, कि actually इस chapter में हमें terms कौन से मिलने वाले, कुछ हम पढ़ भी चुके हैं, कुछ पढ़ेंगे बाद में, तो basically यहाँ पर जो terms मिलते हैं, sets, terms या concepts, ठीक है, product of sets, ठीक है, फिर relations, functions, ठीक, फिर a pre-image, यह बहुत important term चलता है इस chapter में, image, फिर a domain, very very important, co-domain, co-domain, or range, ठीक है, बाकी हाँ, one, one, many, one, onto, into, वो classification में आ जाएगा, जो मैं करवाँगा आपको, अब यह सारे terms हमको देखना है, पहली चीज़ जो इसमें हम देख चुके है, terms, हम पिछले वीडियो में sets की बात कर चुके हैं, जो भी basics की ज़रूद थी हमको, particular to this chapter functions, product of sets की बात कर चुके है, ठीके, relations क्या होते हैं, मैंने बोला था कि every element in product of sets is a type of pairing between the two sets, ठीके, और product of sets में जो भी pairing करते हो, आप हर element एक तरह का relation होता है, from a set to b set, ठीके, बात करीती हैं अबने, और in relations पे जब हम specific condition लगाते हैं, तो function बन जाते हैं, यहां तक की बात हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, जरूर, यह तो देख लिया हुआ है, जरूर देख लिया है, जरूर मिस मत करिएगा, वरना basics गरबढ़ हो जाएगा, ठीके, चली, अब यह 5 ताम और देखने हैं फिर we are ready to complete the last part जिसको हम classification बोलते हैं, चली, what is pre-image, तो इसकी बड़ी simple चीज है, जैसे हमने set बना दिया, इसमें यह कुछ element रख दिया हमने, और यह set बना दिया, इसको कुछ element रख दिया, यह A set और यह B set, और फिर हम pairing चालू करते हैं, जैसे इसको इससे जोड दिया, इसक इसको भी इससे जोड दिया, और इसको भी इससे, इसको यहाँ जोड दीजे, पहली चीज, यह relation तो है सबको पता है, पर क्या है function है, हाँ, condition क्या होती है, in a relation, if each element of first set, यह every element of first set, has a image in second set, तो it's a function, अब यहाँ पे सबकी image बन रही है, यहाँ पे, मतलब पहले set में कुछ छ उटा, all the elements are covered, ठीक है, एक चीज और, unique image ज़रूरी है, ठीक है, unique image, यह पहले condition, definition पूरी क्या है, every element of first set should have a unique image, तो एक तो पहले चक में कुछ छूटना नहीं चाहिए, और image unique बननी चाहिए, मतलब यहाँ से एक ही connection होना चाहिए, अब यहाँ से एक connection हुआ, यह किसी दूसरे image नहीं हो सकती, यह बात हम पिछले वीडियो में कर चुक है, ठीक है, that won't be a problem, clear, मतलब कि आपको याद होगा, यह काम चलेगा, पर एक यहाँ गया, एक यहाँ चला गया, यह काम नहीं चलेगा, ठीक है, इसका discussion अब दुबारा नहीं, पिछले वीडियो में पूरा हो चुक सिंपल सी बात, और इस सो कहते हैं pre-image, बस, तो मान लो यह one है, या यह a है, और यह one है, अगर आपने a को one से जोड़ा है, तो one is the image of a, या फिर a is the pre-image of one, तो जो पहले set के elements हैं, वो pre-image कहलाते हैं, और उनको जिन से भी pair करते हैं, दूसरे set में हैं, वो image कहलाते हैं, ठीक ह तो जैसे आपने इसको जोड़ा इस सिर्फ, यह image कहलाएगा इस वाले की, और यह pre-image कहलाएगा दूसरे वाले की, ठीक है, बस इतना सा concept है, but very very important, तो pre-image और image, pairing में पहले वाले को pre-image बोलते हैं, दूसरे को उसकी image बोलते हैं, इतनी सी बात है, बस खतम, चलिए अब इन 10 terms पर आते हैं, which are very very important, इसमें काफी questions भी बनते हैं, domain और इन सब चीजों पर, जो मैं करवाऊँगा, but concept आज cover करते हैं, it is very very important, चलिए friends, अब एक बाद ध्यान दीजेगा, हम function को अब से define कैसे करते हैं, ऐसे करते हैं, यह दिखिएगा, function f from r to r, बस एक sample बता रहोगा, फी तो इसमें और तरीके भी हो सकते हैं, r to r, such that fx is equal to x square, एक x square function, मैंने इस तरह से define कर दिया है, तो function जो अब देखिए, हाँ पर ध्यान दीजेगा, function f, function का नाम ने f रखा है, आप g भी कर सकते हैं, function g from r to r, आप नाम कोई भी दे सकते हैं, हमने आप f नाम दीजेगा, तो यह मैं समझाएं कि function को f नाम भी देता है, fx भी होता है, gx भी होता है, hx भी होता है, जो नाम आपको दे रहा है, generally fga चलता है, बाट बाकी कुछ और भी चलता है, that's really not a concern for us, ठीक है, clear बाद, अब ध्यान दीजेगा, इसमें, यह रहे दो sets मान लो, तो basically a से b set तक मैं एक define कर रहा हूँ function, जो उपर लिखा हुआ है, ठीक है, अब इसमें, इस पहले वाले r का मतलब क्या है, वो values जो पहला set ले सकता है, पहले elements ले सकते है, pre-images ले सकती है, ठीक है, तो this will be a real number, और दूसरा, यह भी real number होना की है, यह तो हमें question, यह जहां पर हमने function को express करा है, बताया है, वहीं पर हमने बता दिया कि यह real number दोनों होने चाहिए, अब imaging कैसे होंगी, मान दी है real number बने आपके, यह 0 हो गया, 1, 2, 3, बढ़ता रहेगा, 1.1, 1.2, यह सब भी आएंगे, क्योंकि यह real number है, यह minus के term भी आ जाएंगे, minus 1.2, decimal अगरा सब आए 3 हो गया, 4 यह चलता रहेगा, decimal वाला काम भी चलता रहेगा, आप जानते हैं, यह चलता रहेगा उपर, pairing कैसे होगी, pairing ऐसे होगी, क्योंकि जीरो की pairing आप जीरो से कर दोगे, क्योंकि अब pairing करते हैं वक्त, बेसिकली function एक machine होता है, यह box, जैसे यहाँ पे इस box का मतलब x square होता है, जो भी value अंदर देगी, उसके square होके बहार आ जाएगी, simple, function trigonometric भी हो सकता है, cubic कुछ भी हो सकता है, example एक लिए, अब 0 को 1 से जोड़ोगे, minus 1 को भी आप 1 से जोड़ोगे, ठीक है, क्योंकि square करना है आपको, 2 को आप 4 से जोड़ोगे, उधर minus 2 अगर होता, तो वो भी यहाँ पे 4 से जोड़ जाता है, इस तरह से pairing होती रहेगी, यह बन गया function आपका, ऐसी pairing होती रहेगी, अब जान दीजे, हमें अब classification पर क्यों नहीं आ रहे हो, देखिए friends, अगर इन तीनो words के बिना में classification पर आ गया, तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए पहले इनको समझाना बहुत ज़रूरी, और बहुत simple सा मतना, क्योंकि अब जब इनको समझ लेंगे, फिर हम इसको expand कर सकते हैं, graph वाले chapter में, ज यह जो भी values ले सकता है, इसी को हम domain बोलते हैं, और domain या तो सवाल के expression में दिया होता है, जहां function को define कर रहे हैं, या फिर कई बार वो अलग से पूछता भी है, यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे domain हो गया all the real numbers, मतलब कि, अगर आपने लिखा है that fx is equal to x square, तो आपका input to variable कौनसी कौनसी values ले सकता है, उसी को हम लोग बोलते हैं, domain, जैसे यहाँ पे all the real numbers, ठीक है, पर domain निकालने के सवाल भी आता है, जो मैं अभी आपको थोड़ा concept बता दूँगा, यह domain की बात होगे, ठीक है, यह फिरम बताए देता हूँ, आपको भी देखी लेते हैं, सकता है, अब यहाँ पर expression functions से बनता है, जादा कर functions सारे real numbers का input अलाओ करते हैं, कि जैसे for example, आपने लिख दिया fx is equal to 2x plus 3, अब यहाँ पर तो x कोई भी real number हो सकता है, जादा कर functions, linear हो, trigonometric हो, वो सारे real numbers अलाओ करते हैं, बट कुछ restrictions हैं, बस आपको उन restrictions पे नजर रखनी है उन restrictions पे जो भी values आ रही हैं, उनको हटा दिजए, बाकी सब चलेगा, और वो restriction कौन से हैं, वो एक बार देखीजिए, फिर example question बता दूँगा मैं आपको, देखो, questions में जो भी expression हो, domain, real number होगा, except कि यह condition ना आजए, तो बस इन पे नजर रखिएगा, इनके अलावा there is no problem, पह 0 नहीं चलेगा, ठीक है, इसका मतलग, मानलो कोई expression आपका है, 1 upon 2x minus 3, तो यह नीचे वाला 2x minus 3, इसको तो ठीक से रख दूरो, यह 0 नहीं हो सकता, तो यहाँ पे x क्या नहीं हो सकता, 3 by 2, 3 उदर आया, 2 divided हुगा, 3 by 2 नहीं हो सकता, तो यहाँ पे domain क्या हो जाएगा, x belongs to real number minus 3 by 2, यह नीचे लेगा, बाकी सब चलेगा, simple से बाक, एक बात अधान रखियेगा, जब भी मैं कोई values, curly bracket में लिखता हूँ, a, b, c, मतलब, सिर्फ वही specific values, वही discrete values में include ये exclude कर रहा हूँ, जब मैं bracket के form में लिखता हूँ, जैसे की 2,3, तो मतलब मैं interval की बात कर रहा अगर मैंने दोनों bracket, small bracket रखे हैं, तो मैं end points को include नहीं करना हूँ, मैं उन्हें हटा रहा हूँ, ठीक है, अगर मैंने square रखा, जैसे 2 रखा और 3 को ये कर दिया, मतलब 2 से 3 तक values हो सब की 2.1, 2.2, 3 include कर रहा है, 2 include नहीं कर रहा है, ठीक है, तो यह देख लो, इसका मतलब क्य होता है, 2 से 3 value चाहिए, include नहीं कर आपने end points, इसका मतलब क्या होता है, आपने end points include किया, आप दोनों को combination में भी use कर रहा है, जैसे मैंने बताया था आपको, और इसका मतलब क्या होते है, कि आप specific value इस्तमाल कर रहे हो, कि x2 या 3 हो जाएगा, range की बात नहीं कर रहे हो, ठीक ह तो brackets में इतना हमें पता होना चाहिए, अगर मानलो आपने ये कर दिया कि 2 से 9, इसका मतलब 2 भी हो सकता x आपका और 9 तक पर 9 नहीं हो सकता, ये हटागा पड़ेगा आपको, ये मतलब हो जाएगा इसका, ठीक है, सॉरी, ये मतलब, अगर मैंने ये वाला bracket रहे है, वो इंक्लूड नहीं करोगी, चलिए, अब अपने काम की बाते वापस आते हैं, इन सब को हटाते हैं, एक काम करते हैं, इसको पूरे हटा लिकता है, तो पहली condition कि आपके denominator में 0 नहीं चलेगा, अगर आप domain निकाल रहे हैं, दूसरी बात, square root के अंदर जो भी चीज होती है, वो positive हो सकती है, पर वो negative नहीं हो सकती, तो square root के अंदर आपको मान लो, यह alpha है यहाँ पर, तो यह alpha more than equal to 0 नहीं सिंपल सी बात है, बट हाँ, अगर square root denominator में आ गया, यहसे मान लो, यहाँ पर कोई variable है, expression आ गया आपका, तो फिर, यह negative तो हो ही नहीं सकता, positive चाहिए, पर अब 0 भी include नहीं कर पाओगे, देखो square root को 0 से problem नहीं है, पर यहाँ पर square root denominator में है आपका, इसलिए 0 हटाना पना है, तो combination में भी condition आ सकती है, ठीक है, clear, और last चीज, एक function है आपका जिसको आप बोलते है logarithm या log function, बैसे मैं log पूरा पढ़ा चुका हूँ आपको, इस channel में आपको n मान लिया है, ऐसा देख लेते हैं, ठीक है, मतब log of a और base यहाँ पे n है, तो इस case में ध्यान रखिएगा, कि यहाँ पे condition क्या होती है, पहली आप जिस भी number का log ले रहे हैं, वो positive होना चाहिए, simple सी बात, one हो सकता है, one का log 0 होता है, तो जिस भी number का log ले रहे हो, वो होना च चलेगा और negative भी नहीं चलेगा, और जो base होता है, base भी positive होना चाहिए, minus one, in the sense, base भी positive होना चाहिए, पर base one नहीं हो सकता, तो log function की definition जैसे define करी गई है, उसमें base को one allowed नहीं है, simple सी बात, आप इस वागर लिखना चाहिए, तो ऐस से लिख सकते है, that base हमारा एक तो 0 से बढ़ा होना चाहिए, और यह हो गया, ठीक, इसके अलावा, अगर मैं इसको bracket form में पुरा लिखूँ, यह देख भाग, n belongs to 0 से 1, union, 1 से infinity, या फिर आप ऐसे लिख सकते है, n belongs to 0 से infinity, फिर 1 को हटा दूजे, that will be completely okay, मतलब 0 भी नहीं चालेगा, 0 से बढ़ा चाहिए, positive value चाहिए, और 1 को भी हटाना पड़ेगा आपको, पर जिस number का log ले रहे हो, उसका 1 हो सकता है, तो दोनो positive चाहिए, extra condition की base 1 नहीं हो सकता, पर जिस number का log ले रहे हो, वो तो 1 हो सकता है, 0 होती हो, log 1 की value, ठीक, यह ही तीसरी condition, इन तीनों condition को ध्यान में रखते हुए, आप expression का domain निकाल देना, आपको कभी problem नहीं होगी, एक simple example दो अभी on the spot ए question create करते हैं, बकी questions में करवा हूँ आपको, पर अभी एक जो क्योंकि सामने बात आई है, तो let us solve two things, क्या लिया जाए, 2x-3 ले ले लेते हैं, इसको x plus 2 ले लेते हैं, ठीक है, और plus 1 upon root of 3x plus 1 ले ले, ठीक है, ऐसी random ले लिया है मैंने, question देख लीजे, find the domain of this expression, अब देखिए, आपके problematic areas यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे, आपको ध्यान रखना पड़ा है, सारी condition देख लो एक बार, आप सिर्फ वही values की range लोगे, जो इन सारी condition को satisfy करके, सिंपल सी बात है अपर, ठीक है, चलो, तो सुरू करते हैं, पहले तो जिस तंबर का log ले रहे हैं, वो positive चाहिए, तो 2x minus 3 should be positive, जो base है, यह भी positive चाहिए, यह भी positive चाहिए, पर एक बात और, यह 1 नहीं हो सकता, तो x plus 2, कभी 1 नहीं हो सकता, ठीक है, इस बसका भी चाहिए, और एक बत और, यहाँ देख लीजे, यहाँ square root के अंदर की चीज़ जो है, यह negative नहीं हो सकती, इसको positive चाहिए, पर क्या यहाँ पे आप 0 ले सकते हो, नहीं, क्योंकि यहाँ पे square root denominator में और denominator में 0 नहीं चलता है, तो आपको 0 हटाना पड़ेगा, equal to 0 अठाना पड़ेगा, सिर्फ greater than 0 हो गया, बस, यह सारी condition solve कर लीजिए, जो भी common, सब को satisfy करते हो, values की रहें जाएगी, वहीं आपका answer हो जाएगा, simple, यहाँ पे क्या आगया, यहाँ पे क्या है, x is more than minus 2, एक और बात आपको बूल रहा है, that x is not equal to minus 3, नहीं, minus 3 नहीं, plus 1 हो जाएगा, minus 1 हो जाएगा, sorry, ठीक है, क्योंकि यह नीचे वाला base expression आपका plus 1 नहीं हो सकता, तो x की value minus 1 नहीं हो सकती, और यह क्या बोल रहा है, x is more than minus 1 by 3, friends, अब सही किया, 3 by 2 सही किया, minus 2 वाल भी सही हो गया, not equal to 1 बोला है, तो minus 1 नहीं हो सकता, बढ़िया है, और यह minus 1 by 3 बढ़िया, एक कान करते हैं, आप एक number line ड्रॉख कर दीजिए, आप roughly, उसमें सह values mark कर दो, सबसे इधर तो आएगा अपना minus 2, यह सारे critical point पर माप कर देता हूँ, ठीक है, फिर अपना आएगा है, हाँपे minus 1, फिर आएगा minus 1 by 3, बीच में कहीं 0 आएगा, और यहाँपे 3 by 2 आएगा, let us mark all the conditions, 3 by 2 से बड़ा चाहिए, यह 3 by 2 से बड़ा कर दिया, minus 2 से बड़ा चाहिए, यह कर दिया, minus 1 के बराबर नहीं से यह ठीक है, अगर range मा है तो बाद में हटा देंगे, नहीं आए तो कोई बात ही नहीं है, और minus 1 by 3 से बड़ा चाहिए, इस पूरी कहानी में, इस पूरी कहानी में, common range आपकी देखो, जो सब में include हो रहा है, वो यह वाला part हो रहा है, जो सब में आ रहा है, तो यहीं आपका answer हो जाएगा, that x belongs to 3 by 2 से infinity, infinity हर समय small bracket में आता है, you can never include infinity, 3 by 2 किस में आएगा, 3 by 2 किस में आएगा, यहीं पर, क्योंकि कुछ option में include करेगा, square bracket, कुछ में नहीं करेगा, small bracket, आप किस में करेंगे, नहीं करना है include, देखो, यहाँ पर equal नहीं है, यहाँ भी small bracket यहाँ आपका answer होगे, खत्म, ठीक है, अब actual exam में question कैसा है, मैं बताऊँगा आपको वहाँ पे, बट फिलहाल यह र हमें core domain question में ही given होता है, जैसे उसने बोला R to R, तो R तो हमारा domain हो गया, जिसकी हम बात कर रहे थे, कुछ और, हर बार, पूरे real number domain में नहीं आते हैं, कुछ exceptions होते हैं, जो मैंने बताया आपको, ठीक है, questions और करेंगे उस बारे में, तो यह तो हो गया domain, और सवाल में R to R, य कहलाता है, this is core domain, तो core domain आपको सवाल में दिया रहता है, मतलब pre-image, इधर domain में आ गई, और उनकी mapping यहाँ पे हो रही है, तो जो function define करते हैं, पहला set होता है, वो domain होता है, दूसरा set जो पूरा बनता है, उस तो core domain कहते हैं, समझ गए, और core domain सवाल में दिया होगा आपको, हो रहा है, अब एक simple सी बात, देखें, और यहाँ पे पूरी कहानी अच्छी तरह से clear हो जाएगी आपको, देखें ध्यान से, हमारा core domain is all the real numbers, जो की सवाल में दिया हुआ है, पर यहाँ पे जो second set है, जिसमें सारा real numbers है, सब image नहीं बन रहे है, function देखो x square है, function है x square, जब आ in domain की values का square लोगे, तो आपका output या answer सिर्फ positive आएगा, तो जो यहाँ पे positive element है, zero element है, यही image बनेंगे, या सिर्फ इनकी pre-image होगी first set में, बाकी negative वा लोग, तो किसी की image बनेंगी यह नहीं आपके, ठीक है, तो ध्यान रखिएंगे, यह आपने mapping कर दिए, अब ध्यान दीजे, यह सारे element domain होते हैं, यह पाचो element co domain होते हैं, पर वो element second set के सारे element co domain में आते हैं, पर second set में वो element, जो image बनते हैं, सिर्फ वही range में आते हैं, तो इस question में, पाचो element co domain का part है, पर range में सिर्फ यह 3 element आएंगे, बस इतना सांतर होता है, कई बार range और co domain बराबर भी होती है, जिसको हम on to बोलते हैं, function on to function, और वो बात next class में करेंगे, ठीक है, होगी बात clear, इस question में भी, सारे real number co domain में हैं, क्योंकि co domain तो question में day दी जाती है, पर अगर मैं range की बात करूँ, तो सिर्फ zero और positive elements ही कहां पे आएंगे, range में, क्योंकि वही image बने हैं, या सिर्फ उनकी pre image है, pairing में वही include हुए है, ये जो बाकी negative वाले है, real numbers, वो domain का part, sorry, co domain का part तो है, पर वो range का part है, तो ये दो terms हो गया है, तो second set में जैसे मैंने बोल दिया, all the real numbers, तो ये पूरा core domain बन दिया, पर pairing करते वक्त, जो जो image बनेंगे, या जिन जिन की pre image होगी, चिर्फ वही range में आएंगे, यह बात, तो यहां पर ये 3, range में आगे, ये बाकी दो जो domain में तो आते हैं, core domain में तो आते हैं, पर range में नहीं आते हैं, बस simple सी बात है, तो friends, ये थे कुछ technical term जो हमारे सामने आएंगे, basics में ने बता दिया आपको, अब next lecture will be very very important, जहां पर मैं पढ़ाऊंगा आपको classification of function, और उनके formulas की कितने onto होते हैं, कितने one one होते हैं इस तरह से ठीके, तो third lecture बहुत जल्दी आएगा, और one और two तो आपने देखी लिया है, one वाला भी ज़रूर वोपली अपने देखने हो, ठीके, friends, तो thank you so much, अगर content पसंद आए, तो video like जरूर कर दीजेगा, और comment करेगा, आपे comments are a big encouragement and a motivation, ठीके, अच्छा बुरा criticism भी है, तो you are completely channel comment, I'll try to work on the feedbacks, ठीके, thank you so much, and मिलते हैं, part number three, thank you so much.